बताइए आपको जाने आने में किस परकार से दिक्कत की सामना करना पड़ता है। लोग इस परकार से अपना तरकीब को अपना है। इसके उपर पूल बनाया है और ताकी जाय सो कम समय में हमें डर लग रहा है कि पूल अगर टूट जाए तो हम नीचे जा सकते हैं इसलिए आपको दिखाने काम परियास कर रहे हैं यह जो पूल आपको मिलेगा देखने के लिए और यह जो दृष हैं यह दृष आपको कहीं न कहीं जैसो एक तरह से कर सकते हैं कि किसान की अखलाकारी है और जैसो अगर इस पर बैचार और बिमर्च करके अगर यहां के माननी यह विधायक जी और यहां के माननी इंशाय सो मुख्या नहीं है ताकि उससे बात्चित करें और हम लोग अभी जा रहे तो हमें लगा कि नहीं इस टाइब का काम होनी चाहिए हमारे पंचायत के अंदर जो पंचायत है उसमें यह पूल की काम जैसे कम जो रुका हुआ है यहां पर जो आवादी है उस पर जाने में उनको काफी दिक् प्रशित करने का बाद अभी आप देख सकते हैं कि यह असली है बिहार की सच्चाई और मैं आपको बता दो कि यह पूल देखने से लग रहा है कि कई साल पुराने है यहां का किसान है सभी किसान मिल करके इस पूल को त्यार करते होंगे और अपना जैसो समय बचाने के इस पूल पर त्यार होंगे साथी साथ मैं आपको बता दो कि यह पूल है इसके बगल में यह कमला के कमला से फूटा हुआ एक भाग है जो कि आपको यह मुरहद्दी और आपको इस हो गया जो की फिपरागार चहर जो है उसको जोड़ने काम करती है तो बने रहे हमारे साथ हिंदुस्तानी मीडिया के साथ अभी हमारे टीम मवजूद है बाओ वही के छेत्र में आजचित करते हैं और उनसे कुछ बात करके दादा एक मिट रुकिये तो बोले कि यह पूल पर आप भाड़ी चीज़ को कैसे ले जाते हैं जेलो सब जाए है जेलो जाए जाए है अहा सरकार से अप लोग मांग करते हैं उस पूल कर बारे में कोले जय है चैकि सरकार को इन लोग बताये है कि भोट देरें पूल बना दीजिए लेकिन फूल अभी तक बना नहीं है बगल के जो विधायक जो उसके पास कम्प्लेन के था आप लोग उसका हम चाने बुहेशे अच्छा बलांग में पूल भेल है तो तीर छाप में दिया है तो पूल हुआ है तो माननिय तीर छाप महालदाई जी पूल पर भी एक बार ध्यान दीजिए यह पू पूल है जो चपर है उस साइड घर है उस साइड लोग का घर है उस साइड के आलो को इधराने में काफी दिक्कत के सामना करनी परती है और यह पूल आपको कहीं ने कहीं बाद में अच्छती गरस्त हो जाता है एक बर हमारे केमरा मैन इस द्रीश को दिखा देंगे ये द्रीश आप देख सकते हैं कि लग रहा है कि ये पूल परतेक साल रिपेरिंग हो रहा है हमारे बीच जैसो अभी कुछ लोग मवजूद नहीं है जैसे कुछ लोग मवजूद होंगे उनसे बातचित करेंगे और इस पूल के लिए जैसो हम लोग सरकार से निवेदन भी करेंगे कि ये पूल बननी चाहिए बहुत ही जल्द बननी चाहिए आप देख सकते हैं कि चाचा का कहना है कि एक दिन के काम करते हैं एक दिन की जो मजदूरिय हमारे यहां वो तीन से चार सो रुपया है और एक बांस देते हैं हम लोग इसमें और कितने दिन पर रीपेरिंग करना परता है इसको बना मतलब की मदल आगा है एक सार पे दादा जी थोड़ा सहाब इससे राज आएंगे दादा जी से कुछ बात्चित करते हैं हमारे साथ बने रहे और दादा जी इस पूल पूल के बारे में आप क्या कहेंगे पूल यह सब्सक्राइब किसान के मुर्ज लोग खती करेंगे आप लोग थ्वास साइड हो जाएंगो उस साइड बारी सा रही है बाहर जाकर कर तो यहां पर जैसे दादा जी कहना है कि हां पर दो बरत डूम गए है और इसके साथ दो पर आज जाता है तो सरकार से आप मांगने कि сторон का हां मंकि नुदे कि लोडव कि दो पो लेकिन को जो सरकार से मांग करते हैं तो सरकार यह पर जो यहां पर पूल नहीं है यह है बिहार की असली सच्चाई आपको जाने आने में किस परकार से दिक्कत की सामना करना पड़ता है कि इधा के लिटें का मतलव यह है कि यहां करतें का लिगे आड़ीब करते हैं वह Rich Day रही होई कि इसमें और आदमें जो बारबार कुछ रही यहां पर आप बताईए कि सरकार से आप लोग एक जुट होकर के मांग क्यों ने करते हैं तो आप लोग भी आप लोग भी जह सो यहां पर जह सो आप लोग चलते हैं इस पूल के उपर तो सरकार से एक जुट होकर के मांग करें इस पूल के हम आपके साथ खरे हैं और इस पू कि अगर आप मिर्यारश चैनल यूटूब पर सब्सक्राइब कर दें अगर आप हमारा फेस्बूक पर देख रहा है तो चैनल को फालो कर दे आड मेझ कर información